हेलो फ्रेंड, आज के इस वीडियो के माध्यम से बहुत ही बड़ी खुशखबरी लेकर के आपके सामने आ चुके हैं। फ्रेंड, बिहार स्वास्थ्य विभाग की तरफ से एक बार एएनएम की न्यू वैकेंसी फिर से जारी कर दिया गया है। बल्ले बल्ले हो गया फ्रेंड, क्योंकि एएनएम की अभी प्रक्रिया चल ही रही है और जिन कैंडिडेटों का ये आठ हज़ार आठ सौ तिरपन में रिजल्ट नहीं हुआ है उनको घबराने की ज़रूरत नहीं है। हम पहले से भी बोलते आ रहे हैं और आज भी बोल रहे हैं, क्योंकि देखिए एएनएम की नई नियुक्ति के लिए फिर से एक बार स्वास्थ्य विभाग ने ऐलान कर दिया। चलिए पूरा डिटेल्स जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से क्लियर करते हैं। फ्रेंड बता दूं कि अगर आप लोग आज का पेपर देखेंगे तो ये नोटिफिकेशन जरूर देख पाएंगे, जो कि क्लियर क्लियर स्वास्थ्य मंत्री के द्वारा यहाँ पर बताए जा रहे हैं। नए वित्तीय वर्षों में होगी बीस हज़ार नर्सों की नियुक्ति। देखिए बीस हज़ार नए नर्सों की नियुक्ति के लिए यहाँ पर चर्चा चल रही है। बता दूं फ्रेंड, सरकार आयुष्मान कार्ड से वंचित सभी राशन कार्डधारी परिवारों को चार पॉइंट टू फाइव करोड़ लोगों के बीच पाँच लाख रुपए तक मुफ्त इलाज की सुविधा मुहैया कराएगी। ये भी बहुत बड़ी अपडेट है कि अब जो है फोर पॉइंट टू फाइव करोड़ लोग के लिए पाँच लाख रुपए तक फ्री में इलाज कर सकते हैं। आयुष्मान कार्ड से वंचित सभी राशन कार्डधारी ये बना करके अपना लाभ उठा सकते हो। चलिए हम लोग वैकेंसी पर बात करते हैं। वहीं बीस हज़ार नर्सों के पद पर नए वित्तीय वर्षों में नियुक्ति की तैयारियां पूरी कर ली गई है। विधान परिषद में वित्तीय वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस के बजट पर चर्चा के दौरान स्वास्थ्य मंत्री ने मंगल पांडे ने शुक्रवार को यह घोषणा की। यहाँ पर देख सकते हो फ्रेंड, वित्तीय वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस के लिए बीस हज़ार नए नर्सों की नियुक्ति के लिए यहाँ पर तैयारियाँ पूरी कर ली गई है। अब आप लोगों को दो हज़ार बाईस तेईस सेशन के लिए नया रिक्वायरमेंट आने वाली है। अब बात करेंगे कि इतनी वैकेंसीज कैसी आएगी, हम बता देते हैं आपको। बीस हज़ार नर्स के लिए जो यहाँ पर बात कर रही है और दो हज़ार बाईस तेईस सेशन में इसमें आप लोगों को नौ हज़ार नर्स की प्रक्रिया अभी चल रही है। जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे आठ हज़ार आठ सौ तिरपन ए एन एम की रिक्वायरमेंट, उसके साथ ही आठ सौ पैंसठ का मेरिट लिस्ट बन चुका है। तो ये करीब नौ हज़ार से ज़्यादा कैंडिडेट होते हैं, तो ये नौ हज़ार भी इसमें इंक्लूडिंग है, यानी कि इन्हें हटा दिया जाए तो लगभग आपको दस हज़ार यहाँ पर अभी सीट आपको देखने को मिलेगा, जो कि नई रिक्वायरमेंट आने वाली है दो हज़ार बाईस तेईस सेशन में। तो फ्रेंड हम लोगों के लिए बहुत बड़ी अपडेट है कि एएनएम के लिए एक बार फिर से नई नियुक्ति आएंगे। साथ ही फ्रेंड ये नियुक्ति कब तक आएंगे ये भी चीज़ हम आपको अब थोड़ा क्लियर कर देते हैं। बता दूं फ्रेंड, ये नियुक्ति आप लोगों को जब आठ हज़ार आठ सौ तिरपन कैंडिडेट का अभी काउंसलिंग चल रही है, इसके साथ ही आठ सौ पैंसठ कैंडिडेट का अभी ज्वाइनिंग नहीं दिया गया है, मेरिट लिस्ट यहाँ पर निकाली गई है, यानी कुल मिलाकर इन सारे कैंडिडेटों को जब यहाँ पर ज्वाइन करा लिए जाएंगे इसके बाद आप लोगों को न्यू रिक्वायरमेंट आने वाली है। कुल मिलाकर दो तीन महीने वेट करना पड़ेगा, उसके बाद भी आपको न्यू रिक्वायरमेंट देखने को मिल सकता है। तो फ्रेंड जैसे ही नया रिक्वायरमेंट आएंगे, नए वैकेंसीज आएंगे, उनकी सारी प्रोसेस क्लियर होंगे, ऑनलाइन अप्लाई होना स्टार्ट होंगे। बिल्कुल हम आपको इसी चैनल के माध्यम से आकर पूरा अपडेट देंगे, इसलिए बिल्कुल उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ज्वाइन कर लीजिए, जिससे कि कोई भी नया नोटिफिकेशन डाले तो सबसे पहले आपके पास तक पहुंच सके। वीडियो अच्छा लगा होगा तो फ्रेंड बिल्कुल उस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, जिससे कि हम आपके लिए न्यू न्यू वीडियो बनाऊँ तो सबसे पहले आपके पास तक पहुँच सके। Thank you.